कि अज़ साड़े चार साल सब्ता में रहने के बाद भी उस असूलों से हम डिगे नहीं हैं बिल्कुर अगर आज से पान साल पहले आम आदमी पार्टी को चुनने की बजाए दिल्ली की जन्ता ने बीजे पिया कॉंग्रेस को चुना होता क्या दिल्ली में बिजली सस्ती होती क्या दिल्ली में बिजली 24 गंटे होती शर्त के वाल यह है अपनी यह मायूसी खतम करो सब लोग एक स्माइल करके दिखाओ दोस्तों अभी लोग सबाद चुनाव खतम हुए हैं उनके परिनाम आए हैं भारतिय जन्ता पार्टी को अब भूत्पूर बहुमत मिला है हम लोग श्री नरेंद्र मोदी जी को दुबारा प्रधानमंत्री बनने पर बधाई देते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि आने वाले पांच सालों में उनके नेत्रित्व की केंद्र सरकार उनके साथ मिलके दिल्ली सरकार दिल्ली के लोगों के हिट के लिए काम करेगी ऐसी हम उम्मीद करते हैं अगले पांच साल के अंदर दोस्तों इन चुनाओं में दिल्ली में कि हम लोगों ने कि सबसे बहतरीन कैंडिडेट खड़े किये की नहीं कि एक एक कैंडिडेट के उपर आम आदमी पार्टी को निदेश को गर्व है कि आज भी बहुत बड़े-बड़े पत्रकार लिख रहे हैं कि एक तरफ हम आदमी पार्टी का ये कैंडिडेट हार गया और दूसे पर फ्लाना फ्लाना जीत गया अजिए कम्पेर किया जा रहा है आम आदमी पार्टी ने देश के सबसे बहतरीन कैंडिडेट खड़े किये आम आदमी पार्टी सबसे बहतरीन चुनाव लड़ी आप लोग सबसे बहतरीन चुनाव लड़े रात दिन 24 गंटे आपने दिन देखा नहीं रात देखी अपना परिवार भूल के पिछले कुछ महीनों में मैं कई वॉलंटियर्स को जानता हूं कारिकर्टाओं को जानता हूं जिन्होंने नौकरी से छुट्टी लेके पिछले चुनाव के अंदर लगाया हमने सबसे अच्छे केंडिरेट खड़े किये हम सबसे अच्छा चुनाव लड़े जो नतीजे आए वो हमारी आशा के अनुरूप नहीं आए उसे समझना पड़ेगा कि ऐसा क्यूं हुआ आपके खिलाफ पूरी दिन्ली के अंदर कोई नेगिटिविटी नहीं थी गलत नहीं कहा रहा भाई साथ जहां जा रहे थे आप आपके कामों की जन्ता तारीफ कर रही थी आपके लिए दिल्ली की जन्ता के मन में बेहद ए इज्जत है बेहद प्यार और महबबत करती है दिल्ली के जन्ता हमादमी पार्टी से हमादमी पार्टी के कारिकर्ताओं से फिर ऐसा क्यूं हुआ उसका एक कारण पूरे देश के अंदर एक इन चुनाओं में अलग किसम का माहौल था पूरे देश के अंदर और दिल्ली उससे अच्छूती नहीं थी दिल्ली के अंदर भी उसी किसम की आंधी बह रही थी जो पूरे देश के अंदर बह रही थी और दूसरा कारण आप लोग भी जब कई जगे जा रहे थे और मेरे को भी सुनने को मिलता था कई लोग कहते थे कि यह तो बड़ा चुनाव है यह तो राहूल जी और मोदी जी का चुनाव है यह तो केजरिवाल जी का चुनाव नहीं है केजरिवाल जी का चुनाव आएगा तो सारी कसर पूरी करेंगे यह तो राहूल जी का और कहते थे की नहीं कहते थे ज़रा हाथ खड़े करके बता दो अगर मैं कले कह रहा हूं तो पूरी दिल्ली के अंदर यह सुनने को मिल रहा था कि यह जो तब बड़ा चुनाव है छोटा चुनाव आने दो आपके काम के नाम पे वोट देगे कि यह जो भी कारण रहे हम दिनली की जन्ता को यह नहीं समझापाई कि इस बड़े चुनाओं को हमें क्यूं वोट दो गलतों ने aguori कि तो दिनली की जन्ता ने इस बड़े चुनाओं में जो भी किसी ने रहूल जी के नाम पर वोत दिया किसी काम के ऊपर सारी कसर पूरी करेंगे जितनी कसर इस चुनाव में रह गई सारी कउसर ज MON jeder कि इस चुनाव धिन्लिकी जंता ने आपके काम पर वोट नहीं दिया धिन्लिकी जंता ने इस पर वोट दिया कि यह बड़ा चुनाव नोगों का चुनाव कि राव आम आतमी पार्टी का चुनाम नहीं है तो मैं केवल ये कहना चाहता हूं कुछ कारे करता हूं को मैं हिए पिछले कुछ दिनों दुस दुनिया की जन्ता आपके कामों की तारीफ कर रही है आपको तो कॉल और उची करके सर उचा करके घूमने की जरूरत है आपने अपना काम किया दिल्ली की जन्ता ने सोचा यह उनका उपर वालों का चुनाव है अब दिल्ली की जन्ता के पास जाके बोलना कि जी बड़ा चु बनाव आ गया अब छोटे चुनाव के अंदर काम के उपर वोट पड़ना चाहिए नाम के उपर वोट नहीं पड़ना चाहिए अब एक तरफ पार्टी है एक तरफ सरकार है आज से साड़े छे साल पहले अपनी पार्टी बनी थी पूरे साड़े छे साल है चब्विस मईए चब्विस नवंबर 2012 को अपनी पार्टी बनी थी पूरे साड़े छे साल पहले बनी थी आज मुझे यह कहते हुए बेहत फक्र है और मुझे लगता है हर आम आदमी पार्टी के कारेकरता को यह फक्रोना चाहिए कि जिन असूलों के पर यह पार्टी बनी थी आज साड़े चार साल सप्ता में रहने के बाद भी उस असूलों से हम डिगे नहीं हैं विल्कुल यह पार्टी बनी थी मांदारी के लिए यह पार्टी बनी थी भ्रष्टाचार के खिलाफ भ्रष्टाचार के खिलाफ इस देश में सबसे बड़ा अंदोलन हुआ था उस अंदोलन से यह पार्टी निकली थी प्रश्टाचार मुक्त भारत का सपना लेके दिल्ली को प्रश्टाचार मुक्त बनाने के लिए हमने पार्टी बनाई थी आज दोस्तों साड़े 6 साल के बाद आपके अपने मुख्यमंत्री के उपर CBI की रेड हो चुकी पुलिस की रेड हो चुकी हमारी सारी फाइलों की चेकिंग हो चुकी एक नई पैसे का ब्रश्टाचार नहीं मिला है इन लोगों को आपके मुख्यमंत्री के आपके शिक्षा मंत्री के उपर CBI की रेड हो चुकी पुलिस की रेड हो चुकी इनकी सारी फाइलों चेकिंग हो चुकी आपको फक्रोना चीए एक नई पैसे का ब्रश्टाचार नहीं मिला मनीश से सोधिया के खिलाव आपके सितिंदर जैन के खिलाफ इनके परिवार के खिलाफ के खिलाफ हमारे मंत्रीयों के खिलाफ सारी चेकिंग हो चुकी सारी टेस्ट तो चुके सारी एजन्सी दे इंकम टैक्स ने सब कुछ कर लिया एक नए पैसे का ब्रश्टाचार ने मिला दोस्तों ये कोई छोटी बात नहीं है ये बहुत बड़ी बात है पूरी दुनिया के अंदर आज तक इतनी मानदार पार्टी आपको देखने को नहीं मिली होगी मैं तो चैलेंज करता हूं ये तो चार एजेंसी हमको दे दो और फिर हम की बात है आप सब लोगों के लिए बेहत गर्व की बात है कि आम आदमी पार्टी का एक-एक सिपाही एक-एक नेता आज उत्रा ही मानदार है जितना ही मानदार वो 26 नवंबर 2012 को था जब हमारे पास सफ्तान की है हमारी पार्टी ब्रश्टाचार के खिलाफ निकल के आई सिंद्स के घाट हम प्रश्टा-चार मोक्त दिल्ली का सपना दिया था आज हमें बेहत कंश करव आज अब पार्टी के कारेकर्था को बहतकर कश्तों करने पढ 해 पड़र्णों जिसके तहएत अब लोगों को दुटरों के चक्कर नहीं काटने पड़ते दफ्टरों को डला दफ्टरों में दलालों को पैसे नहीं देने पड़ते बलकि उनके घर आके सरकार काम तरके जाती है दोस्तों दोस्तों दूसरी तरफ दिल्ली सरकार है आज दिल्ली सरकार जितने काम कर रही है एक एक दिल्ली सरकार का का यह सारे बच्चे दोस्तों यह भविश्य बना रहे हैं हम लोग इस देश का आज जो मनीज सिसोधिया जी अतीशी जी यह जितना काम कर रहे हैं यह देश का भविश्य बना रहे हैं एक एक बच्चा बढ़ाओ के आख खुद सोचो अगर यह सरकारी स्कूलों की हालत अगर ऐ जैसी होती जैसे पहले थी इन सारे बच्चों का भविश्य खराब हो गया है यह देश का भविश्य आज आम आदमी पार्टी राष्ट्र का निर्मान कर रहे हैं लेकिन मनीज सिसोधिया जी यह कुछ नहीं कर सकते थे अगर आम आदमी पार्टी के कारेकरताओं का साथ नह पहनत कर रहे हैं मनीज सिसोधिया जी के साथ इसलिए दिन्ली सरकार के स्कूल अच्छे हो रहे हैं आदमी पार्टी के कारेकरता बेहत्सोभागे शालियं कि राष्ट्र निर्मान के इसकाम में देश भक्ती के इसकाम में पन्य के ao में को मौकर मिल रहा है भागीदार बनने कोई आपको अपमानित कर देता है लेकिन आप खून का घूंट पीके रह जाते हो मुझे गर्व है मेरे के काम आदमी पार्टी के कारेकरता के ऊपर अन्ना जी ने मेसेज दिया था अन्ना जी संदेश देते थे कि जब आप राजनीती में आते हो या सार्वजनिक जीवन में आते हो आपके अंदर अपमान पीने की शक्ति होनी चाहिए मैं उनसे पूछता था इसका क्या मतलब है तो वो कहते थे कि जब आप सार्वजनिक जीवन में आते हो अगर कोई आपका दोस्त, आपका साथी, आपका कुलीग, आपका पार्टी का व्यक्ति, आपका घर का व्यक्ति, आपका अपमान कर दे, निजी अपमान कर दे, आपको गाली दे दे, आपकी निंदा कर दे, आपको वो खून का घूंट पी लेना चाहिए, उसके ओपर कोई का का अपमान करता है अगर आपके समाज का अपमान करता है तो आपको अपनी जान की बाजी लगा कि अपने देश के अपमान की बद्ला लेना चाहिए आज मुझे बहुत खुशी है कि आम आदमी पार्टी का एक एक कारे करता निस्वात भाव से रात दिन 24 घंटे दिल्ली की जनता की सेवा में लगा हुआ है अपमान पीकर भी दिल्ली की जनता की सेवा में लगा हुआ है दोस्तों आज सतिंदर जहन जी जितने दिल्ली के अंदर महला क्लिनिक खोल रहे है जितने दिल्ली के अस्पतालों में काम चल रहा है यह सतिंदर जहन नहीं कर सकता थ अगर दिन हमारे आम आदमी पार्टी के कारे करता हूं उन हजारों कारे करता हूं का साथ नहीं मिलता जो रात दिन अस्पतालों के अंदर जाके मरीजों की सेवा कर रहे हैं दोस्तों बहुत पुन्य का काम कर रहे हैं देश भक्ति का काम कर रहे हैं आम आदमी पार्टी के लि आशिरवाद यह हमारी सबसे बड़ी पुझी है जिन गरी मरीजों सरकारिया अस्पतालों के अंदर हो रहा है उन लोगों की दुखाए हमारी सभskin पूंजी जिन और यह इतनी बड़ी पूंजी के सामने बड़ी बड़ी ठाकतें ने स्क्ञाइब आगर आज से पांट साल पहले बनी की जंता ने आम आदमी पार्टी को चुनने की बिजाए भारते जंता पार्टी या कॉंझ्रेस को चुना होता क्या दिल्ली के स्कूल ठीक हो जाते हैं अगर आज से पां शाल पहले आम अद्मी part को चुनने की बजाए दिली की जनता ने भीज़़्े-पि आज कॉंग्रेस को चुना होता क्या दिली में म्हला क्रीनिक बनते अस्पटार ठीक हो जाते क्या और स्टेब डिलिवरी आगो होती रुष्त चाहर खतम हो जाता क्या दिली में बिजली सस्ती होती, क्या दिल्ली में बिजली 24 गंटे होती, क्या गलिया कच्ची कोलोनियों में सड़के नालिया बनती, नहीं बनती, और मैं आप से पूछना चाहता हूँ, अगर फरवरी 2020 के अंदर दिल्ली के लोगों ने खुदा ना खासता बीजेपिया कॉंग्रेस को च जाएगी, क्या बिजली के दाम दुगने नहीं हो जाएंगे, क्या दिल्ली के अंदर सडकों का वही हाल नहीं हो जाएगा, दिल्ली की जनता ये समझती है, इसलिए दिल्ली की जनता कह रही है कि 2020 में तो आम आदमी पार्टी कोई जिदाएंगे, इस चुना में जिसको लोग को तोड़ेगी दोस्तों शर्ट केवल यह अपनी इमायूसी खतम करो सब लोग एक स्माइल करके दिखाओ सारी दिल्ली की जंता आपसे मुहपत करती है सारी दिल्ली की जंता अपनी दोनों भाएं खोल के आपको गले लगाना चाहती है घर घर जाईए जंता को गले लगाईए और 2020 की तैयारी कीजिए दोस्तों भारत मता की